नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे उस बड़े विकास की जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिहार के लिए किया है। हाल ही में PM modi ने बिहार के इंफ्रास्ट्रक्चर को नया आयाम देने के लिए कई बड़े प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन और शिलान्यास किया। इन प्रोजेक्ट्स में नया AIIMS, हाईवे नेटवर्क और Rail Projects शामिल हैं। ये सभी प्रोजेक्ट्स बिहार की अर्थव्यवस्था और इसके लोगों के जीवन को पूरी तरह से बदलने वाले हैं। तो आइए इस video में जानते हैं कि आखिर PM modi के इन प्रोजेक्ट्स का बिहार पर क्या असर पड़ेगा। नया AIIMS बिहार के लिए एक बहुत बड़ी सौगात है। अब तक बिहार के लोग बेहतर स्वास्थ्य सेवाओं के लिए दिल्ली और अन्य बड़े शहरों पर निर्भर थे, मगर PM modi ने बिहार को स्वास्थ्य के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। नए AIIMS का निर्माण होने से कई फायदे होंगे। स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार। AIIMS के आने से राज्य में अत्याधुनिक चिकित्सा सेवाएं उपलब्ध होंगी, जिससे लाखों लोगों को बेहतर उपचार मिलेगा। रोजगार के अवसर। नए अस्पताल के निर्माण और इसके संचालन से सैकड़ों युवाओं को रोजगार मिलेगा। मेडिकल शिक्षा का विकास। AIIMS में मेडिकल छात्रों के लिए उच्च स्तरीय शिक्षा और रिसर्च की सुविधाएं होंगी, जिससे बिहार में मेडिकल शिक्षा का स्तर और ऊंचा उठेगा। बिहार का एक बड़ा हिस्सा अब भी कनेक्टिविटी की कमी से जूझ रहा है और इसे दूर करने के लिए PM modi ने नए हाईवे प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन किया है। इन हाईवे प्रोजेक्ट्स का मुख्य उद्देश्य है राज्य के हर कोने को बेहतर सड़कों से जोड़ना। इन हाईवे प्रोजेक्ट्स से बिहार को क्या फायदा होगा? यातायात में सुधार। नए हाईवे बनने से यात्रा का समय घटेगा, जिससे लोगों को अपने गंतव्य तक पहुंचना आसान होगा। खासकर पटना से अन्य प्रमुख शहरों तक का सफर अब और तेज और सुगम हो जाएगा। व्यापार और उद्योग का विकास। बेहतर सड़कों के कारण ट्रांसपोर्टेशन में तेजी आएगी और उद्योगों को कच्चा माल और उत्पाद भेजने में आसानी होगी। यह बिहार के व्यापार और औद्योगिक क्षेत्र को नई ऊंचाइयों पर ले जाने में सहायक सिद्ध होगा। पर्यटन को बढ़ावा। बेहतर कनेक्टिविटी से राज्य के ऐतिहासिक और सांस्कृतिक स्थल जैसे बोधगया, नालंदा, राजगीर आदि तक पर्यटकों की पहुंच आसान हो जाएगी, जिससे पर्यटन उद्योग को भी बढ़ावा मिलेगा। बिहार में रेल परिवहन का महत्वपूर्ण स्थान है, लेकिन कई क्षेत्रों में अभी भी ट्रेन सुविधाओं की कमी है। PM modi के नए रेल प्रोजेक्ट से बिहार का रेल नेटवर्क मजबूत होगा और यात्रा अधिक आरामदायक बनेगी। नई रेल लाइनों का निर्माण। नए रेल रूट से छोटे शहरों और गांवों को प्रमुख शहरों से जोड़ा जा रहा है। यह ग्रामीण इलाकों में व्यापार और connectivity को बढ़ावा देगा। पुराने ट्रैक और रेलवे स्टेशन पुराने हो चुके हैं, इनका आधुनिकीकरण हो रहा है ताकि ट्रेन की स्पीड और यात्रियों की सुरक्षा में सुधार हो सके। अधिक ट्रेनों की शुरुआत। नई रेलगाड़ियों के आने से लोगों के लिए यात्रा का समय कम होगा और वे आसानी से बड़े शहरों में काम के लिए यात्रा कर सकेंगे। साथ ही ये ट्रेनें छात्रों और श्रमिकों के लिए काफी सहूलियत प्रदान करेंगी। इन प्रोजेक्ट्स का केवल बुनियादी ढांचे पर ही नहीं, बल्कि बिहार के लोगों के जीवन पर भी गहरा असर पड़ेगा। इन परियोजनाओं से बिहार का विकास और आत्मनिर्भरता। नए AIIMS, हाईवे और Rail Projects के साथ बिहार को आत्मनिर्भर बनाने का सपना साकार होता दिख रहा है। रोजगार के अवसर। इन प्रोजेक्ट्स के चलते निर्माण कार्यों में हजारों लोगों को रोजगार मिलेगा और जब ये पूरी तरह से कार्यशील होंगे तब भी बड़ी संख्या में नौकरियां उपलब्ध होंगी। शिक्षा और स्वास्थ्य में सुधार। इन प्रोजेक्ट्स से बिहार की शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार होगा, जिससे नए युवा पीढ़ी को फायदा होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दूरदर्शी सोच और बिहार के लिए उनका विशेष फोकस ही इन प्रोजेक्ट्स को इतना सफल बना रहा है। उनकी योजनाएं न केवल बिहार को वर्तमान में मजबूत बना रही हैं, बल्कि भविष्य के लिए भी राज्य को एक विकसित और आत्मनिर्भर राज्य बनाने की दिशा में काम कर रही हैं। तो दोस्तों, यह थे वो प्रमुख प्रोजेक्ट्स जो PM modi ने बिहार के विकास के लिए शुरू किए हैं। इन प्रोजेक्ट्स का असर आने वाले समय में निश्चित रूप से दिखेगा और बिहार का भविष्य और भी उज्जवल होगा। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि सभी को पता चले कि बिहार में कितना बड़ा बदलाव आ रहा है। धन्यवाद।